हाई दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल महामाय सेलेक्सन में तो फ्रेंट्स आज हम लोग डिसकस करने वाले RBI यो ओफिस अटेंडेंट के जीए के स्ट्राटेजी को कैसे आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं क्या जीए में पढ़ना है और कैसे strategy रखे कि आपके अच्छे मार्क्स आए इस वीडियो को आप शुरू से अन तक देखिये मैं आपको बताऊंगा कि क्या चीए आपको पढ़ना होगा किस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करना होगी अच्छे marks आपके आप आए और किस section में कितने marks आपके पूछी आते है total को details में discuss हम लोग करेंगे सबसे पहले जो भी हमारी चैनल पर नए है और RBI office attendant की तियारी कर रहे ना तो जरूर इस चैनल को subscribe कर लिजे और like बटन दबा देजे और क्या करना है फ्रेंट्स तो आपको सावा तीन बजे हमारे साथ live जोड़ना है जिसमें आपके math, reasoning और English को cover किया आता है देखे section जो होगा ना आपका reasoning section आते है general English, general awareness और numerical ability के questions पूछे आते हैं 30 questions, 30 marks के सभी section में पूछे आते है, कुल इसके लिए आपको 90 minute दियाता है, करीबन देर घंटा दियाता है और total question 120 question 120 marks के होते है, ठीक है general awareness का अगर बात करें ना friend, तो देखे current affairs के questions रहते हैं, बहुत important role है, static awareness के और banking awareness के भी questions रहते हैं और भी अगर बात किया जाए, तो देखे current affairs तो रहता ही है, current affairs authors आपको पढ़ने रहेंगे कौन-कौन से books and authors है, history भी आपको focus करना होगा, प्राचीन भारत ancient भारत, और आपका modern जो भारत है ना उस पर पढ़ना होगा, modern history जीसे कहते हैं, उस पर पढ़ना होगा, अधुनिक भारत पर जोग्रफी भी आपको पढ़ना होगा syllabus में, general science से questions भी आएंगे, budget अगर बात करें budget से भी related questions पूछेगा, क्योंकि आपको पता है, RBI है, Indian Economy, Awards, International and National Organization, Abbreviations, Environment, General Knowledge और आपके books आएंगे books तो मैंने बताया ही है, तो आपको तैयारी कैसे करने ही है, तो friends देखिए current affairs में आपको कैसे discuss करना है, कैसे पढ़ना है, तो current affairs के लिए आप क्या कीजिए, news updates को देखिए जो की banking से regarding है, financial है या general happening से regarding जो news है ना, उससे जरूर देखिए current affairs को देखिए, 4-5 मन्त, बहुत सारे लोग पूछ रहा थे, sir कितने मन्त का पढ़ना है, तो सबसे पहले आप 4-5 मन्त के current affairs को देखिए, माल लिज अप्रील में आपका exam हो रहा है, ठीक, अप्रील में ही होगा, अगर exam हो थो पिछले 4-5 मेने के आपको current affairs को current national park है, wildlife centuries है, dams है, airports है, awards and honors है, sports, etc है, ठीक है, इस पर वीडियो बनेगे, इसे भी आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, और अच्छे नंबर आपके आएंगे, जिये की तरियारी है हमारे चैनल पर बहुत अच्छे तरीके से करवाई जाएगे, वैसे सभी subject की करवाई जा रही है, ठीक है, banking awareness का अगर बात करना है, तो you need to know the basic full forms of banking awareness, okay, history of RBI, जैसे RBI की स्थापना कब हुई, 1 April 1935 को, RBI का headquarter का है, तो Mumbai महारास्ट में, RBI के present type पे governor कौन है, यह सब आपको याद करना है पढ़ेगा, सक्तिकान दास, इसका function क्या होता है, क्या कार्य होता है, इसका tag line क्या है, यह सब आपको पढ़ना होगा, जो कि मैं RBI के लिए, चली कल ही जल्दी ही एक वीडियो बनाऊंगा न, RBI पे, जिस पर पूरा discuss करेंगे, RBI के history पर, ठीक है, आप जितने भी RBI security guard के student से न, और RBI खास कर आपके office attendant के student हैं, उनके लिए very important रहेगा, और इसके functions के बारे में जरूप पढ़िए, etc, ठीक है, basic knowledge होना चाहिए, आपके पास financial facts के बारे में, और देखे history और geography है न, history और geography है, classes हम एकदम basic से लेकी चलेंगे, आपको एकदम अच्छे से master बना देंगे, एक month के अंदर, एक month के अंदर आपको history और geography में master बना देंगे, आपके एक भी question, किसी भी exam को दे लिए न, आपका नहीं चूटेगा, और यह तो RBI का चूटेगा ही न, ठीक है, इतने objective करौँगे, इतना practice करौँगे न, कि आपका कोई भी exam का questions नहीं चूटेगा, तो static awareness हम लोग लेकी चलेंगे, current affairs का videos बनाएंगे, ठीक है, current affairs आपको 4-5 मेने के पढ़ने previous के, इसे पढ़ लीजे, abbreviations जितने भी आते हैं, RBI की जितने भी term से सबको हम लोग discuss करेंगे, इस तरीके से हम लोग पढ़ेंगे, जो जो points देना उसके आप अपने से भी महनत कर सकते हैं, ठीक है, और महा माय सेलेक्सन तो आपके लिए हैं ही मदद करने के लिए, तो फ्रेंट्स, यह थे general abundance के syllabus और आपको कैसे पढ़ना है, वो मैंने बताया, ठीक है, इसके according आप अपने, खुद के routine set कीजिए, मैं जो पढ़ाऊंगा उसे तो no down कीजिए गई, और खुद के routine भी बनाई हैं, उसके according आप अपने आपको prepare कीजिए, ठीक है, तो फ्रेंट्स, यह थे आपके GA के strategy, जो कि मैंने आपको बताया है, जिसके माध्यम से आप करीबन 30 में 30 marks ला सकते हैं, 25 तो minimum आपका आई ही सकता है, ठीक है, तो उमीद करता हूँ, यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हमसे जूर रहने के लिए महा माय सेलेक्शन क्या कर लेना है, सबस्क्राइब कर लेना है, और हमें मोटिवेट करने के लाइक बटन दबा दीजे कि इस तरह के वीडियो आपके लिए डेली बेसिस पे लाता रहो, धन्यवाद,